गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर सिक्स लोगो प्रोसीजर का रिपीट कमांड के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो देखो, repeat command executes the set of instruction any specific number of times. This command is used in order to avoid repetition. तो रिपीट कमांड क्या करता है, हम जो कुछ भी जो सेट इंस्ट्रक्शन देते हैं लोगों में, जो कुछ भी इंस्ट्रक्शन या जो कुछ भी कमांड देते हैं उसको रिपीट रिपीट करके क्या करता है, एक फिगर्स बनाता है। ठीक है, समझ में आ गया। You can also draw square, circle, polygons and many other designs using this command. हम रिपीट कमांड का रिपीट कमांड का इस्तेमाल करके हमारे जो स्क्वायर होता है, सर्किल, पॉलीगन्स और और भी बहुत सारे जो शेप्स होते हैं उसको हमारे लोगो स्क्रीन में ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखो ये जो रिपीट कमांड है उसको हम कैसे करके देंगे हमारे लोगों में। कमांड, इसका जो सिंटैक्स है देखो, कमांड कैसे देंगे, रिपीट लिख देंगे, R E P A T repeat, और यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शन देना है हमको, कौन सा शेप बनाना है उसी के हिसाब से हमको इंस्ट्रक्शन देना है। तो देखो repeat three F D hundred L T one twenty, तो ये क्या करेगा, ये जो एफ डी हंड्रेड और ये एल टी वन ट्वेंटी है इसको थ्री टाइम रिपीट करेगा। ठीक है, समझ में आ गया। हम drawing shapes with repeat command, हम रिपीट कमांड का इस्तेमाल करके कैसे करके शेप्स बनाएंगे। देखो रिपीट फोर स्क्वायर बनाने के लिए कौन सा कमांड देना है, देखो ये स्क्वायर का है। Repeat four F D sixty R T ninety, square बनाने के लिए हमको कौन सा कमांड देना पड़ेगा, रिपीट कमांड। देखो रिपीट फोर यानी कि एफ डी सिक्सटी और आर टी नाइन जो है ये फोर टाइम्स रिपीट करेगा। It tells the turtle to repeat the command four times, ये जो टर्टल को फोर टाइम्स रिपीट करने के लिए कहेगा। हेक्सागन बनाने के लिए देखो कौन सा कमांड देना पड़ेगा, repeat six F D fifty L T sixty. It tells the turtle to repeat the command six time. ये जो हम कमांड दिए हैं हेक्सागन बनाने के लिए, ये एफ डी फिफ्टी और एल टी सिक्सटी को सिक्स टाइम रिपीट करके ये हेक्सागन बनाएगा। और नेक्स्ट क्या है, star, repeat five F D sixty R T one hundred forty four. तो एफ डी सिक्सटी फॉरवर्ड करेगा आगे और वन फोर्टी फोर डिग्री राइट में टर्न करेगा और स्टार बनाएगा। It tells the turtle to repeat the command five times. Repeat five दिया है तो ये दोनों कमांड को ये फाइव फाइव टाइम रिपीट करके क्या करेगा, स्टार का जो फिगर है बनाएगा। तो रिपीट कमांड के बारे में समझ में आ गया। हम जो कुछ भी इंस्ट्रक्शन देते हैं उसको वो रिपीट कर करके नया नया फिगर बनाता है। जैसे कि हम कौन कौन सा पढ़े, स्क्वायर का कमांड देखो, हेक्सागन का दिया है और स्टार का दिया है। ठीक है, तो आज हम रिपीट कमांड के बारे में डिस्कशन कर लिए हैं। नेक्स्ट क्लास में हम ड्राइंग सर्कल, सर्कल्स कैसे बनाना है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो देखो ये जो क्वेश्चन आंसर का what do you understand by repeat command, ये आपको आएगा। अभी मैं पढ़ाई हूँ रिपीट कमांड का। और how can you erase a procedure, ये प्रोसीजर का मैं जो इरेजिंग ए प्रोसीजर का स्टेप्स मैं बताई थी आपको पहले के क्लास में, लोडिंग ए प्रोसीजर और इरेजिंग ए प्रोसीजर दोनों का बताई थी। तो ये दोनों नंबर आपका होमवर्क है। नेक्स्ट क्लास में जो सर्कल कैसे ड्रॉ करना है वो हम डिस्कशन करेंगे।